कई बार क्या होता है कि अगर हम बिना सोचे समझे अगर UPI payment से transition करते हैं तो या तो transition limit आ जाती है या payment की limit आ जाती है और important transition रुख जाता है तो ऐसा ना हो इसलिए हमें transition limit या फिर payment limit हमें UPI payment की पता हो निचा है तो आपको मैं बता दूख के ATM से अगर आप transfer करते हैं तो आप द पे transfer कर सकते हैं लेकिन पूरे दिन में आप केवल 10 transaction कर सकते हैं इसी तरीके से आपको मैं Amazon Pay की बात करूँ तो आप Amazon Pay से अगर transfer करते हैं वो भी आप एक लाख रुपे ट्रांसपर कर सकते हैं और अगर most popular phone pay की बात किये जाए तो उसमें भी आप हर दिन एक लाख रुपे ट transfer करना है ताकि कोई भी important आपका जो ट्रंडे सन्हभूरूक ना जाए